Good morning students, LAKSHYA में आप सभी का स्वागत है। मैं एसके भारती आप लोगों को माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर पढ़ा रहा हूँ और आज का मेरा टॉपिक है बिट लेवल ऑपरेशन या बिट मैनिपुलेशन। इसके पहले आप लोगों ने अर्थमेटिकल ग्रुप, लॉजिकल ग्रुप और डेटा ट्रांसफ़र ग्रुप के इंस्ट्रक्शनों को बहुत अच्छे से पढ़ लिया है। ये माइक्रो कंट्रोलर 8051 का एक ग्रुप है, जिसमें कुछ इंस्ट्रक्शन आते हैं। इस ग्रुप का नाम है bit, bit operation group. Bit word को पकड़ लीजिए, सब कुछ समझ में आ जाएगा, एकदम इजी है। सबसे आसान अगर कोई इंस्ट्रक्शन बोला जाए यही है। इसमें गिने चुने पाँच या छः इंस्ट्रक्शन है जिसे आपको बस बारीक से देखना है। एक बहुत आसान बोला जाता है इसको, तो ऐसे हम बोलेंगे तो समझ में तो आएगा नहीं, तो आप खुद देख लीजिए कितना आसान है। पहला मैंने आपके सामने रखा है, उसका नाम है, अ, क्लियर बिट। ठीक है, बिट लेवल का सबसे पहला मैं लिखने जा रहा हूँ, यहाँ लिख देता हूँ। पहला नाम मैं लिख रहा हूँ, पहला नाम का नाम है clear bit, C L R, ठीक है, क्लियर बिट। इस तरीके से ये कमांड है, इंस्ट्रक्शन लिखना है। इसी का ये एक्सप्लेनेशन है, मैंने कटआउट डाला है, आप देख सकते हैं। सबसे पहले C L R clear bit. Sir ये क्लियर बिट होता क्या है और क्लियर बिट का मतलब क्या है, ये बिट लेवल ऑपरेशंस होते क्या हैं, मैं समझाना चाहता हूँ। पहले बिट लेवल ऑपरेशंस को सुनिए। यदि मैं किसी भी इंस्ट्रक्शन, कोई एक ऐसा इंस्ट्रक्शन बनाता हूँ जो मैं पर्टिकुलर एक बिट पे वर्क करना चाहता हूँ, जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लिया one zero one one zero one one ऐसा कोई डेटा है, ठीक है, ये एक्यूमुलेटर में है, ठीक, और इधर कोई इसी तरीके से डेटा रखा हुआ है one zero one one zero one one one, ऐसा कुछ डेटा है। मैं इन दोनों को और गेट करना चाहता हूँ, ठीक है। अगर मैं और गेट करूंगा तो सारा का सारा और गेट होगा वन बाई वन, मतलब इसका ये वाला, इसका ये वाला जाएगा, सब और गेट होगा, मतलब सारे के सारे। लेकिन मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ आपको कि मैं चाहता हूँ कि इसका ये वाला बिट, सिर्फ ये वाला, बस ये वाला एक बिट और गेट हो या एंड गेट हो या मूव हो या कोई भी जो भी ऑपरेशन करना चाहते हैं, जो हम लिखेंगे वो काम हो, सिर्फ एक बिट पे ऑपरेशन हो, पर्टिकुलर एक स्थान पे ऑपरेशन हो, एक बिट पे। इस तरह के जितने भी इंस्ट्रक्शन आएंगे पर्टिकुलर एक बिट पे काम करेंगे, ठीक। पहला क्वेश्चन, बिट पे वर्क करेंगे और कहाँ वो बिट दिया कहाँ रहेगा, वो दिया रहेगा आपके इंस्ट्रक्शन, ठीक है। किस बिट पे वर्क करना है ये आपको समझ, बस आराम से, बस इंस्ट्रक्शन खत्म। अब मेरे है कि मैं इंस्ट्रक्शन देता हूँ और मैं इसको समझाने, एग्जाम्पल दे के समझाऊंगा, हो सकता है वो बहुत अच्छे से आप क्लियर कर ले। आइए तो पहले इसको, अ, पहले इसको क्लियर कर लेते हैं।
देख लीजिए, पहले आप पढ़िए क्या लिखा है, पहले ध्यान दीजिए तो पढ़िए तो क्या लिखा है। पहला है क्लियर बिट के बारे में। ऑपरेशन कहता है this instruction with this instruction this instruction will clear the indicated bit. बस एक ही लाइन में खत्म। इंडिकेटेड बिट, इंडिकेटेड बिट, ठीक है, क्लियर करता है इंडिकेटेड बिट, ठीक है, इंडिकेटेड बिट को ये इंस्ट्रक्शन पर्टिकुलर क्लियर कर देता है। क्लियर मतलब समझते हैं, अरे जीरो कर देना यार, ठीक है, हटा देना का मतलब जीरो कर देना। तो कौन से बिट को क्लियर करेगा, कौन से बिट को, प्रॉब्लम आ रहा है ना, कौन से बिट को। तो सर एक एग्जांपल लेते हैं। देखिए मैंने क्या लिखा है, clear clear P two point three, clear clear P two point three. अब क्लियर पी टू पॉइंट थ्री का मतलब क्या होता है, पहले इसको समझिए। क्लियर पी टू पॉइंट थ्री, ये देखिए यहाँ पहले इसको नोट करते हैं। मैंने एग्जांपल क्या लिया है, C L R P two point three, मैंने ऐसे दिया है ना, है ना। तो इसको, इसको समझना जरूरी है। ये है पोर्ट 2.3 का मतलब समझते हैं, का मतलब पोर्ट 2 का तीसरा पोजीशन, पोर्ट 2 का तीसरा पोजीशन, यस, इसी को किसी किसी जगह, ठीक है, आप मैंने जो पिन डायग्राम पढ़ाया है तो अलग तरीके से लिखा है, तो लिखने का तरीका बदलता है। अब देखिए पोर्ट 2 में 8 पोर्ट 2, पोर्ट 2 अगर आप पढ़े होंगे कुल मिलाकर तो आप देखे होंगे 1 2 3 4 5 6 7 8, 1 2 3 4 5 6 7 8। अब देखिए इसमें कोई data one one zero zero one one zero one ऐसे कोई, इसको क्या कहते हैं जानते हो? अगर मान लीजिए पोर्ट 2 है, पी टू है, इसको कहेंगे P two zero, P two one, P two two, P two three, P two four, P two five, P two six, P two seven, सभी का नाम लिख दिया पोजीशन। यानी पोर्ट 2 में 8 बिट होते हैं, 8 बिट के पोर्ट 2 होते हैं। अब हमें क्या बोल रहा है, पोर्ट 2 का तीसरा पोजीशन पे जाओ, पोर्ट 2, पोर्ट 2 तीसरा, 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 पोर्ट 2 3 ये है, देखिए तो अलग कलर दिखाते हैं आपको और क्लियर हो जाएगा। इसकी बात कर रहा है, यानी इसको क्लियर करना है। अभी 0 था, चलिए 1 रहता तो क्लियर हो जाता ना, मान लीजिए इसे 1 कर देते हैं, नहीं तो फिर आप बोलेंगे कि सर ऐसे कैसे, ये नहीं है तो ठीक है। लीजिए यहाँ पर मैं 0 कर दिया, इसको हटा दिया, यहाँ पर मैं इसको 1 कर देता हूँ, क्या कर दे रहा हूँ, 1। अब मैं इस कमांड को लेके आता हूँ, यदि मैं यहाँ कमांड लिखता हूँ, क्या कौन सा कमांड, सी एल आर, ठीक है, पी टू और ऊपर 3 कर दिया, या पी टू पॉइंट थ्री जो लिखने का मन। तो अब अगली बार यहाँ जब बनेगा तो ये जो आपके पास घर बन रहा है, इसमें घर में कैसे होगा, 1 2 3 4।
तो देखिए मैंने लिख दिया और बीच में साउंड चला गया था इसलिए आप लिखा हुआ देख रहे होंगे, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे कि देखिए हुआ क्या कि क्लियर पी टू थ्री लिखा है, यानी कि तीसरा बिट, तीसरा बिट, तीसरा बिट में वन लिखा है, वन वन वन, और मैं इस वन को यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं one zero one one zero one one सही है, बट ये जीरो इसलिए हुआ क्योंकि आप यहाँ देख रहे होंगे ये वाला क्लियर कर दिया गया, यानी ये बिट का मान वन, एक ही बिट चेंजिंग हुआ, बाकी मेरे सारे के सारे बिट एकदम एग्जैक्टली सेम पोजीशन पे हैं और सेम वैल्यू पे हैं, यानी दोनों वैल्यूज में, दोनों के आंसर्स में कोई चेंजिंग नजर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे क्लियर 2.3 कितना आसान है, कितना इजी वे में आप क्लियर 2.3 को बना सकते हैं, ठीक है। Clear, clear, uh, 2.3, clear P 2.3, यहाँ पर जो भी चीज लिखा रहेगा पर्टिकुलर एक बिट का वो भी हो जाएगा। जैसे जो भी उस, जिस भी चीज के सामने क्लियर लिखा रहेगा उसके बिट पोजीशन भी दिए रहेंगे, उसी बिट, उस बिट पोजीशन का वैल्यू, ठीक है, क्लियर करने का मतलब जीरो हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो, अ, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, देखिए आगे बढ़िए, एक और है हमारे पास इंस्ट्रक्शन, देख लीजिए, CPL, CPL P 2.5, CPL P 2.5, चलिए इसको पढ़ते हैं। सीपीएल पी 2.5, पहले इसको पढ़ लेते हैं, उसके बाद, अ, सेट बी को भी आएंगे। CPL bit two, CPL bit लिखा है, इसका पूरा नाम लिख देते हैं सीपीएल बिट, सीपीएल बिट, इसका मतलब समझते हैं, ठीक है। सीपीएल बिट का मतलब क्या हुआ, कॉम्प्लीमेंट बिट, पर्टिकुलर एक पोजीशन, पर्टिकुलर एक पोजीशन वाला कोई बिट होगा उसको कॉम्प्लीमेंट कर देना है। कॉम्प्लीमेंट मतलब समझते तो हैं, जैसे उल्टा कर देना है, कॉम्प्लीमेंट मतलब उल्टा कर देना है, ठीक। चलिए कॉम्प्लीमेंट मतलब उल्टा कर देना है। अब कॉम्प्लीमेंट कैसे उल्टा करेंगे सर, तो आप देखिए लिखे इस एग्जांपल ले रहा है सीपीएल, सीपीएल 2.5 का मतलब पी 2.5, पी टू का, पी टू का पांचवा पोजीशन, पी टू का पांच, पांचवा पोजीशन। तो मैं यहाँ पर क्या लूंगा देख लीजिए इस तरीके से, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, देखिए one zero one zero one one zero आठ हो गया। अब इसका नाम देखिए zero one two three four five, P two five है ये, है ना। अब मैं यहाँ पर कमांड दे रहा हूँ, कौन सा कमांड दे रहा हूँ, सीपीएल, कॉम्प्लीमेंट करना, सीपीएल पी 2.5 का मतलब क्या हुआ जानते हैं, फिर से ऐसा बनेगा, हम बोले एकदम बनेगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, हम बाकी को नहीं आना, जीरो एक दो तीन चार पाँच, पी टू फाइव ये हुआ। इसका पोजीशन कॉम्प्लीमेंट लगाओ ना जी, कॉम्प्लीमेंट जीरो है, जीरो का उल्टा क्या हो जाएगा, जीरो का क्या हो जाएगा उल्टा, जीरो का उल्टा वन हो जाएगा, यानी यहाँ पर कॉम्प्लीमेंट का मतलब वन, यानी पर्टिकुलर एक बिट पे अगर ऑपरेशन करना है तो ऐसे को हम लोग पर्टिकुलर एक बिट पे अगर ऑपरेशन करना है तो ऐसे के लिए हम लोग, ठीक है, CPL bit complement in bit manipulation group का प्रयोग करते हैं। ये बिट मैनिपुलेशन ग्रुप आपके पास हो गया, ठीक है, बिट मैनिपुलेशन ग्रुप आपके पास हुआ। चलिए बिट मैनिपुलेशन ग्रुप के बाद अगला एक और इंस्ट्रक्शन।
एक इंस्ट्रक्शन और है, move bit comma C, move B comma sorry गला बैठ गया, ठीक है। देखिए मैं लिख देता हूँ इस इंस्ट्रक्शन का नाम, एम ओ भी मूव, ठीक है, S R C source bit, ठीक है, यहाँ इसे घेर दीजिए और यहाँ लिख दीजिए dest bit, D E S T destination bit. Bit से बिट ट्रांसफर होगा, एक बिट से एक बिट। सोर्स बिट शुरू में होता है डेस्ट बिट, देखिए देखो ना, यहाँ होता है डेस्टिनेशन बिट और ये क्या होता है सोर्स, इधर से इधर जाता है ना, देखिए ये हो गया, ठीक है, ये सोर्स होता है, डेस्ट होता है, ये हो गया एस आर सी बिट यानी सोर्स बिट, ठीक। सोर्स बिट उधर होगा, डेस्टिनेशन बिट इधर होगा। तो अब आप ऐसे में कहाँ कहाँ ट्रांसफर करेंगे ये बताइएगा। देखिएगा एक्यूमुलेटर थ्री से एक्यूमुलेटर का तीसरा पोजीशन से, तो पहले एक्यूमुलेटर को बनाइए। एक्यूमुलेटर में क्या क्या पोजीशन होगा वो लिखिए, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ हो गया। तो एक्यूमुलेटर का तीसरा पोजीशन, एक्यूमुलेटर को जीरो बोलते हैं, एक्यूमुलेटर वन बोलते हैं, टू और एक्यूमुलेटर, ये एक्यूमुलेटर पॉइंट थ्री ये कहलाएगा। मान लीजिए यहाँ पर डेटा है वन, ठीक। अब आइए सी, सी, सी नाम का कोई ना कोई आपके पास रजिस्टर्स होगा, ठीक है, सी नाम का कोई ना कोई रजिस्टर होगा। इस सी, ठीक है, सी की जगह पर आप कोई भी रजिस्टर ले सकते हैं। चलिए सी नाम का रजिस्टर ले लीजिए। अब आ, मैं ले रहा हूँ सी में, यहाँ पर सी का यूज होगा कैरी का, हाँ सॉरी, यहाँ सी का मतलब क्या होगा कैरी। सी में सी कोई रजिस्टर तो होता नहीं, एट जीरो फाइव वन में मेरे मिस्टेक हो गया, आपको लगा एट जीरो एट फाइव पढ़ा रहे हैं। तो आ, कैरी, सी मतलब कैरी, इसको मिटा लीजिए। हाँ सी मतलब यहाँ, यहाँ वन दिया हुआ है, सी मतलब सी बराबर कैरी फ्लैग, सी मतलब कैरी, कैरी वन है। अब ये वाला वन यहाँ, ठीक है, मूव करना है, ये वाला यहाँ कुछ भी नहीं है, अगर मान लीजिए जीरो डेटा है, जीरो मान लीजिए, इसको यहाँ मूव करना है। तो अब आप कमांड क्या लगाएंगे, देखिए एम ओ भी मूव, ठीक है, मूव कहाँ पहुंचाना है, तो ए थ्री में, जहाँ पहुंचाना है उसको पहले कौन किसको पहुंचाना है, तो कैरी फ्लैग का डेटा सी को। जैसे ही इसको यहाँ डालेंगे ये वाला डेटा यहाँ पहुंच जाएगा, ठीक है। तो यही लिखा है, अगर मान लिया कि सी बराबर वन और ए बराबर इतना मानते हैं, then instruction move A three comma C will copy the content of carry to third bit of accumulator. The accumulator with क्या क्या चेंज होगा, जीरो, ये सेम है, ठीक है, एक्यूमुलेटर का डेटा ये सेम सेम सेम, तीसरे पोजीशन पे चेंजिंग आ जाएगा। देखिए यहाँ पर देखिए जीरो एक दो तीसरा, जीरो एक दो, ये देखिए का तीसरा पोजीशन यहाँ से बदल गया, बदल गया ना, टिक मार दिए, एरो मार, ये तीसरा पोजीशन बदल गया, ठीक।
ये बिट मैन, ये बिट मैनिपुलेशन ग्रुप है। बिट मैनिपुलेशन ग्रुप बहुत ही आसान है, बहुत इजी है। बिट मैनिपुलेशन ग्रुप में कोई दम नहीं है। इजी वे में आप बिट मैनिपुलेशन पर्टिकुलर बिट पे ही ऑपरेशन करना है, चाहे मूव कीजिए, चाहे ऐड कीजिए, चाहे सब्ट्रैक्ट कीजिए, चाहे ऑरिंग कीजिए, चाहे एंडिंग कीजिए। अब कोई भी इंस्ट्रक्शन बिट का दे देगा, वो वहाँ लिखा रहेगा किस किस का हमें बिट कहाँ किस पोजीशन पे बिट का ऑपरेशन करना है, वो लिखिएगा, सब हो जाएगा आपके पास। चलिए एक और है मेरे पास इंस्ट्रक्शन में बना के रखा है, मूव सी कॉमा बी, ठीक है, ये बिट, ठीक है, इसमें भी मैं बता दूं उसको उल्टा है, उसी का जस्ट उल्टा है, उल्टा इंस्ट्रक्शन मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, देखिए जस्ट अपोजिट है। तो इसमें इसका जो अगला इंस्ट्रक्शन होगा उसका नाम है मूव सी कॉमा बिट। क्या लिखिएगा आप, M O V move, M O V move C comma bit, ठीक है, इधर बिट पहले था, सी इधर था, तो आप उसी अनुसार से जस्ट उल्टा हो गया ना, तो एक्यूमुलेटर का चौथा बिट कैरी फ्लैग में जाएगा, कैरी फ्लैग यानी सी जो कैरी फ्लैग है कैरी में चला जाएगा। कैरी मान लो एक्यूमुलेटर का चौथा बिट जीरो है, जैसे यहाँ पर चौथा बिट में है एक्यूमुलेटर का जीरो एक दो तीन चौथा बिट में कौन है जी, जीरो है। अब ये जीरो चौथे बिट में कैरी फ्लैग में कितना चला, कैरी फ्लैग में वन है, तो कैरी फ्लैग में क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, है ना, यस सर, ठीक है। तो मैं आपको एक्सप्लेनेशन इस सब का नहीं किया, फर्स्ट वाले का पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन किया, वैसे ही सबका एक्सप्लेनेशन होगा। मैं लैंग्वेज को आपको पढ़ के बता रहा हूँ, ठीक है, तो आप अपने से इसको पूरा एक्सप्लेनेशन कर लेंगे, ऐसे जरूरत नहीं है इतना लिख के भी आने से सारा कुछ एकदम क्लियर क्रिस्टल क्लियर हो जाता है, ठीक है। जो बातें मैं बोल रहा हूँ उसी को मैंने लैंग्वेज में लिखा है, ठीक। अब आइए, तो ये था बिट मैनिपुलेशन ग्रुप। बहुत सारे लोगों का था कि बिट मैनिपुलेशन ग्रुप समझ में नहीं आता है, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। बिट मैनिपुलेशन इंस्ट्रक्शन देखने के बाद आपको बहुत आसान लग जाएगा, इजी वे में बना पाएंगे। चलिए अगले लेक्चर में मशीन कंट्रोल ग्रुप पे बात करेंगे लेक्चर में। Thank you.